अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो दोस्तों, मैं Zulekha Arafat Zulekha's kitchen dot com से। चलिए आज हम बनाते हैं एक चटपटा सा मसाला जिसका नाम है चाट मसाला। आप इसे किसी भी सब्ज़ी वगैरह के ऊपर डाल के खा सकते हैं या फिर आप स्पेशली चाट के अंदर तो बहुत ही बढ़िया लगता है। कभी-कभी तो हम इसे सैलड्स के ऊपर भी डालकर खाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, पर उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें, बराबर में जो बेल आइकन है इसे भी ज़रूर क्लिक कीजिए। ऐसा करने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले देखने मिलेगी, वो भी फ्री में। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले एक एकदम ड्राई लेना फ्राई पैन, उसके अंदर दो टेबलस्पून भरकर साबुत ज़ीरा डाल दीजिए और दो टेबलस्पून भरकर साबुत धनिया डाल दीजिए। चूल्हा कर दीजिए चालू और इसे मीडियम आंच कर दीजिए। बार बार इसे चलाते रहें और बस जस्ट ये जो खुशबू आना शुरू हो बस वहीं तक ही हमें इसे रोस्ट करना है, भूनना है। ज़्यादा मत भूनिए क्योंकि इसे हमें ज़्यादा जलाना नहीं है, ना ही ज़्यादा कुछ करना है रोस्ट। बस एक मिनट हो जाए, बार बार चलाते रहें। ये देखिए हो चुका है। अब मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ। सिर्फ खुशबू आए तक ही इसे रोस्ट करना है। सेम वही फ्राई पैन के अंदर आठ लौंग डाल दीजिए। आप चाहें तो आधा टेबलस्पून काली मिर्ची डालें या फिर थ्री फोर्थ टेबल स्पून डालें, आप कम भी डाल सकते हैं, आधा टेबल स्पून जितना। अब इसमें डाल दें एक या दो सूखी लाल मिर्ची। मैंने इसे उसकी जो डंडियाँ तोड़ ली और अंदर से सारे बिज्जे निकाल दिए हैं। और ये मैं डाल देती हूँ छोटा सा टुकड़ा जायफल का। जायफल को मैंने थोड़ा कूट लिया और बहुत ही छोटा टुकड़ा था। आप चाहें तो जायफल को स्किप कर सकते हैं और आप चाहें तो लाल मिर्ची जो है उसे एक भी ले सकते हैं या दो ले सकते हैं। मैंने दो डाली है। चूल्हा चालू कर दीजिए, फिर से मीडियम आंच रख दीजिए और इसे बार बार चलाते रहें और इसे भूने तब तक भूने जब तक सिर्फ खुशबू आना शुरू ना हो जाए, बस तब तक। हम ये भून क्यों रहे हैं? हम भून इसलिए रहे हैं कि जो भी सारा मॉइस्चर है सब चीज़ों में वो हट जाए, सो that इसकी जो शेल्फ लाइफ है बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। थोड़ा तवा पहले से ही गर्म था तो मैं चूल्हा स्लो कर देती हूँ, आप चाहें तो मीडियम भी रख सकते हैं। चलिए ये हो चुका है और खुशबू आना शुरू हो चुकी है, तो अब मैं इन्हें भी निकाल कर सेम वही प्लेट में डाल देती हूँ, ट्रांसफ़र कर देती हूँ। अब सेम फ्राई पैन के अंदर पुदीना डालिए तीन टेबलस्पून। मैंने इसे अच्छे से धो लिया था और उसे नितार कर साइड पर रख दिया था दस पंद्रह मिनट के लिए। अब इसे बार बार चलाते रहें, चूल्हा स्लो आंच पर चालू है और इसे आपने बार बार चलाकर तब तक फ्राई करना है जब तक ये डार्क नहीं हो जाता। और ये आप देख सकते हैं कलर चेंज होना शुरू हो गया है। अब जब ये डार्क और क्रिस्पी हो जाए बस यहाँ तक आपने इसे रोस्ट करना है। इसके अंदर का भी सारा मॉइस्चर पूरा ड्राई हो चुका है और ये क्रिस्पी हो चुका है। इसे भी मैं वो सेम प्लेट के अंदर डाल देती हूँ। कुछ देर के लिए इसे ठंडा हो जाने दें, एकदम कम्प्लीटली ठंडा हो जाए। उसके बाद ये सारी चीज़ों को आप एक सूखे मिक्सर जार, छोटा सा मिक्सर जार के अंदर डाल दीजिए ये सारी चीज़ों को।
इसके साथ साथ डाल दीजिए एक छोटा चाय का चम्मच नमक, एक छोटा चाय का चम्मच काला नमक, पाधड़ा नमक, वन फोर्थ टीस्पून हींग, एक छोटा चाय का चम्मच जिंजर पाउडर, सोंठ का पाउडर, एक टेबलस्पून भरकर आमचूर पाउडर। और इसे ढक्कन बंद कर कर बहुत अच्छा पीस लीजिए। जब तक एकदम फाइन पाउडर नहीं हो जाता तब तक इसको पीस लीजिए। ये देखिए बहुत अच्छे से पाउडर हो चुका है। अब आप नमक वगैरह खटास वगैरह चख लीजिए। मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैं यहाँ आधा छोटा चाय का चम्मच आमचूर पाउडर और डाल के इसे थोड़ा सा ही पीस लेती हूँ, पाउडर कर लेती हूँ इसे। तो बस ये हो गया हमारा बढ़िया सा chaat masala घर पर। आप किसी चाट के ऊपर डालें या सब्जी के ऊपर डालकर खाएं मज़े से। अगर आपके पास जिंजर पाउडर, जिसे हम सोंठ पाउडर कहते हैं, वो ना हो तो आप सूखा दो इंच का अदरक लीजिए, उसे मोटा मोटा काटिए और इसमें डाल दीजिएगा और इन सारी चीज़ों के साथ पीस लीजिएगा। फिर से हाजिर होंगे एक नई शानदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़।